नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji पर। दोस्तों, मेरा नाम आर्यन जायसवाल है और अगर आप लोग B.Ed की तैयारी कर रहे हो या B.Ed कर रहे हो तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत सारी बेनिफिशियल जानकारी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं, बहुत सारे ऐसे छात्र हैं, अभी भी कंफ्यूज हैं एक चीज़ को लेकर के, सब्जेक्ट को लेकर के। इसके साथ ही साथ कॉलेज कैसे चूज करना है, कॉलेज कौन सा चूज करना है, इसको लेकर के बहुत सारे लोग परेशान हैं। गवर्नमेंट कॉलेज लें, प्राइवेट कॉलेज लें, कौन सी यूनिवर्सिटी से करें, कौन सा बेस्ट रहेगा, इन सब चीज़ों को लेकर के परेशान है। तो यहाँ पर मैं आज के इस वीडियो में ये जो डाउट है, इस वीडियो को मैं बहुत धीरे धीरे समझाऊंगा, इस डाउट को पूरा क्लियर करूँगा, पूरा समझने की कोशिश कीजिएगा। बेसिकली आपका B.Ed होता क्या है और आपको अगर आगे सरकारी नौकरी करनी है, आपको गवर्नमेंट जॉब लेना है, तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना होगा। वीडियो पूरा अंत तक देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, और भी जो लोग कंफ्यूज हैं उनके भी जो डाउट है यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहली बात तो ये है, हम बात करते हैं कॉलेज चूज़ करने के बारे में। आपको पहले भी कई बार बता रखा है, इस बार फिर से मैं आपको बता रहा हूँ कि कॉलेज आपको किस तरह से चूज़ करना है। देखो, आप गवर्नमेंट कॉलेज में जाते हो, प्राइवेट कॉलेज में जाते हो, अगर आपने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, एंट्रेंस के थ्रू आप जा रहे हो, तो आप लोग को कोई ना कोई कॉलेज तो मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन कॉलेज चूज़ करने में भी आप लोग एक चीज़ पता कर लीजिएगा, उस कॉलेज का थोड़ा सा बैकग्राउंड। मैंने आपको बताया बैकग्राउंड में क्या पता करना है कि भाई वहाँ पर आपको नंबर किस तरीके से मिलते हैं, अच्छे नंबर मिलते हैं या वहाँ पर इंटरनल नंबर आपको बेकार दिए जाते हैं। उसके अलावा उनकी जो सेंटर है वो कहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे किस तरह से आपके पेपर होते हैं, ये जब सब चीज़ें आप लोग इतना तो पता है कर ही सकते हो कि आपके एरिया में, आपके होम डिस्ट्रिक्ट में जो कॉलेज आपको लेना है, जो आपको लगता है आपकी रैंक के हिसाब से आपको वो कॉलेज मिल जाएगा, वो कैसा होगा। जैसे अगर हम यूपी में बात करते हैं, लखनऊ यूनिवर्सिटी है, सीसीएस यूनिवर्सिटी मेरठ की है, बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पर आपको जिसके अलग-अलग और भी मतलब उनके कॉलेज होते हैं, वहाँ से आपको एक आइडिया लग जाएगा वहाँ पर नंबर कैसे मिलते हैं। अब लखनऊ यूनिवर्सिटी की बात करते हैं तो जैसे आपका लखनऊ यूनिवर्सिटी हो गया, लखनऊ यूनिवर्सिटी में जो भी आपके कॉलेज आते हैं, जैसे आपका एक मैं सिंपल से एग्जाम्पल दे, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी का। तो यहाँ पर देखिए नंबर अच्छे खासे मिल जाते हैं, मतलब आपने अगर लिखा हुआ है पेपर पर दे करके आए नंबर मिल जाते हैं। इंटरनल नंबर भी आपको यहाँ पर आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है अच्छा मिल रहा है नहीं मिल रहा है, क्योंकि मैंने आपको हमेशा बताया है कि अगर आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए तो बहुत सारे एग्जाम आपके होते हैं, प्राइमरी टीचर वाले एग्जाम होते हैं, अपर प्राइमरी टीचर वाले एग्जाम होते हैं, वहाँ पर आपका मेरिट बेसिस पर होता है। मतलब पेपर तो आपको TET, C TET, super TET qualify करना ही पड़ेगा, लेकिन उसके बाद भी आपकी मेरिट बनती है और मेरिट के हिसाब से आपको सीटें, आपको गवर्नमेंट जॉब मिलती है। तो यहाँ पर अगर आपके अच्छे नंबर रहेंगे और हाई स्कूल इंटर में थोड़े बहुत कम नंबर भी हैं तो भी आपका जो है बेनिफिट हो जाएगा। तो ये चीज़ सबसे पहले आप लोग को ध्यान रखना है, ये आपके ऊपर है आप कैसे चूज कर सकते हो। मैं आपको एक एक लिस्ट नहीं दिखा सकता हूँ, आप लोग पता कर सकते हैं, इतना आप लोग सक्षम हैं, पता कर सकते हैं। आप सेकंड आते हैं सब्जेक्ट को लेकर के। तो सब्जेक्ट को लेकर के मैंने आपको बताया था कि B.Ed आप लोग करने जा रहे हो, B.Ed में आपको सबसे ज़्यादा जो सिखाया जाता है वो है टीचिंग मेथड। क्या सिखाया जाता है भाई? Teaching method. तो आपके जो मेन सब्जेक्ट होते हैं, यानी कि आपका जो तीन सब्जेक्ट मैंने आपको कॉमन बताया था वही आपका मेन होता है। वो टीचिंग मेथड आपको सीखना है। आप साइंस से हो, कॉमर्स से हो, आर्ट साइड से हो, एग्रीकल्चर से हो, टीचिंग मेथड तो आपको पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा। अब जो दो आपके वैकल्पिक सब्जेक्ट होते हैं, जो आपके दो ऑप्शनल सब्जेक्ट होते हैं, उनके बारे में आपको बताता हूँ। ये जो दो ऑप्शनल सब ऑप्शनल सब्जेक्ट होते हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि आप जो चाहो आपको मिल जाए, आपको जो मन है वही नहीं मिलेगा। एक तो आपको मैंने हमेशा बता रखा है, एक आपको वो मिलेगा जो आपका बिल्कुल मेन सब्जेक्ट होता है आपके ग्रेजुएशन में। जैसे ग्रेजुएशन अगर आपने साइंस से कर रखा है तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में से आपका कोई एक मेन सब्जेक्ट होगा तो वो आपको मिल जाएगा। मैंने इसके पहले बताया था केमिकल केमिस्ट्री वाला नहीं होता है, वो कुछ यूनिवर्सिटी में होता है, कुछ यूनिवर्सिटी में आपका केमिस्ट्री सब्जेक्ट नहीं होता है। तो ऐसा नहीं है, कुछ लोग परेशान थे सर केमिस्ट्री मुझे लेना है, तो केमिस्ट्री वाला भी मिल जाएगा। वो यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि कुछ यूनिवर्सिटी या जो आप कॉलेज आपको मिल रहा है उस कॉलेज वाले आपको वो सब्जेक्ट देते हैं, उनके कॉलेज में वो सब्जेक्ट है या नहीं है, ये डिपेंड करता है। तो एक सब्जेक्ट तो आपका मेन सब्जेक्ट हो गया जो आपका जो ग्रेजुएशन में मेन सब्जेक्ट होता है उसके हिसाब से मिल जाता है। सेकंड वाला जो सब्जेक्ट होता है वो भी आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या लेना चाहते हो। आपके यूनिवर्सिटी में अगर वो सब्जेक्ट होगा, मतलब आर्ट वाले हैं तो आर्ट में जितने भी सब्जेक्ट होते हैं उसमें से आप कोई एक ले सकते हो। अगर आपके यूनिवर्सिटी में वो सब्जेक्ट है, आपने ग्रेजुएशन में वो कर रखा है, उसी के हिसाब से मिलता है। वो आपके ऊपर एकदम फिक्स होता है कि एक तो आप मेन सब्जेक्ट लेना है, सेकंड आपको अपने हिसाब से चूज करना है। जैसे आप आर्ट साइड से हो, मान लीजिए आपने आर्ट साइड से आपने सिविक्स या सोशियोलॉजी ऐसे कुछ करके पढ़ रखा है। अब सिविक्स हो गया, सोशियोलॉजी हो गया या एजुकेशन हो, शिक्षा शास्त्र हो गया। अब ये जो होता है आप high school tenth high school में आपको हाई स्कूल तक B.Ed करने के बाद आप हाई स्कूल हाई स्कूल तक पढ़ा सकते हो, इंटर तक पढ़ा सकते हो। इसमें B.Ed करने के बाद आप हाई स्कूल इंटर तक पढ़ा रहे हो तो आपको शिक्षा शास्त्र जैसा कोई सब्जेक्ट तो मिलेगा नहीं। तो इन सब के स्थान पर एक सिंपल सा आपका एक सिविक्स सब्जेक्ट होता है, नागरिक शास्त्र होता है, वो आप उसके स्थान पर वो ले सकते हो। ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके कॉलेज में ये सब्जेक्ट है तो आपको मिलेगा, नहीं है तो आपके कॉलेज वाले बताएंगे मेरे पास भैया इतनी लिस्ट है, आप इसमें से एक ले सकते हो, तो आप वहाँ पर जाके चूज़ कर लीजिएगा और उसको भी बहुत ही वाइजली चूज करिएगा। आप ऐसे सब्जेक्ट लीजिएगा, मतलब उनसे पूछिएगा, जैसे मान लीजिए हिंदी ले रहे हैं, अंग्रेजी ले रहे हैं, तो ये सब सब्जेक्ट में वैकेंसी तो आती रहती है और इन सब सब्जेक्ट में लेकिन कंपटीशन बहुत होता है। वैकेंसी आती है अच्छी बात है, कंपटीशन भी बहुत होता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट होते हैं, जैसे मैं बात करता हूँ सिविक्स की बात करता हूँ, मैं बात कर लेता हूँ, अभी बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जहाँ पर वैकेंसी बहुत ज़्यादा नहीं आती है बट वहाँ पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा नहीं होता है। तो ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं, वो आप अपना थोड़ा आइडिया लगा सकते हो। अभी आप लोग को क्या करना है, काउंसलिंग में करिए, एडमिशन के टाइम तक आपको मैं पूरा एक डिटेल वीडियो बताऊँगा कि किसमें किस सब्जेक्ट लेने से आपको ज़्यादा क्या फ़ायदा मिल जाएगा। बट अभी मैंने आपको जो बता दिया मेन सब्जेक्ट और आपका सेकेंडरी सब्जेक्ट, ये आपको आपके हिसाब से ही मिल जाएगा, आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है आपके कॉलेज में क्या है क्या नहीं है, और आपके ग्रेजुएशन के जो सब्जेक्ट होते हैं उसके ऊपर बेसिकली आपका डिपेंड करता है। और मेन आपको पढ़ना है टीचिंग मेथड ही पढ़ना है, और मेन आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि कॉलेज कौन सा आपके लिए बेस्ट है, कौन सा कॉलेज में आपको अच्छा नंबर मिलता है, इस चीज़ पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। समझ में आ रहा है ना? तो ये सब चीज़ें आप लोग को यहाँ पर फोकस करना है, इस सब चीज़ों पर आप सभी को ध्यान देना है। तो I hope यहाँ पर आपके जो भी डाउट रहते हैं, जो भी सवाल रहते हैं, मैं आपको पूरी की पूरी जो है क्लियर करने की कोशिश करता हूँ अपने वीडियोस के माध्यम से। अगर आपके और भी कोई डाउट बच जाते हैं, कुछ भी बच जाता है, तो सिंपल सा आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के एग्जाम जो है बचे हुए हैं, जिनके जिनके एंट्रेंस एग्जाम नहीं हुए हैं, कमेंट करके बताइएगा कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी से हैं या कौन से स्टेट से हैं आप तैयारी कर रहे हैं, आपका जो तैयारी है करवाया जा रहा है, मैं आपको पूरा का जो पूरा नॉलेज है देता रहूँगा। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो।